Hello, Assalamu alaikum everybody. I am Naseer Sir with a new topic for class 11th, chapter number 3. That is ecological interactions and adaptations. हमने पहले ही पढ़ा था ट्यूशन सेंटर पे, लेकिन आज हम थोड़ा रिकैप्चुलेट करते हैं इसको आपके लिए। सबसे पहले देखते हैं हम इसके कंटेंट्स। इसके कंटेंट्स में हम पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन इसके बारे में और पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ इंटरेक्शंस, कितनी टाइप की इंटरेक्शंस होती है, फॉर एग्जांपल <clears throat> interspecific या इंट्रास्पेसिफिक इंटरेक्शंस। उसके बाद हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ इंटरस्पेसिफिक इंटरेक्शंस, जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव आती है, and so on. So let us begin today's topic. पहले हम इंट्रोडक्शन लेते हैं इस, इस चैप्टर के बारे में कि Ecological Interaction क्या होती है। We know that in uh, ecosystem there are different biotic and abiotic components which are interacting, affecting each other always. This affecting of different components of environment we call these interactions. In ecology, biological interaction is the effect that a pair of organisms living together in a community have on each other. Suppose हमारे पास बहुत सारे पेड़ हैं या जानवर हैं, वो आपस में क्या इंटरेक्शन करते हैं, ये सारी चीज़ें हमें इस चैप्टर में पढ़नी होती है। जैसे पॉलिनेशन है, प्रेडेशन है, एवोल्यूशन है, सिम्बायोसिस एंड सो ऑन। तो सबसे पहले हम देखते हैं, ये देखिए मैंने आपके लिए जो कि ऊपर बैठे हैं पोलर बियर्स है, ये इंटरस्पेसिफिक इंट्रास्पेसिफिक एक स्पीशीज़ है। ग्रास और ग्रास ऊपर में ये इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शंस और बहुत कुछ। चलो अब हम आते हैं क्लासिफिकेशन इंटरेक्शंस के बारे में। यहाँ हम देखते हैं, वैसे तो हर कोई, हम मेनली इनको दो हिस्सों में बांटते हैं, एक है इंट्रास्पेसिफिक इंटरेक्शंस और दूसरे है interspecific interactions. But we have another two types, that is harmonious और चौथी है inharmonious. Let us deal them with one by one. Intraspecific आप याद रखिएगा, intra means within same species, the interactions which occur between the members of same species, आप ये याद रखिएगा, ये है इंट्रा इंट्रास्पेसिफिक Interaction. उसके बाद आता है इंटरस्पेसिफिक इंटरेक्शंस। इसमें जो टू डिफरेंट स्पीशीज़ होती है, एक मानिए रैट और कैट के दरमियान डिफरेंट स्पीशीज़ है, इसलिए हम हैं इंसान या हमारा पेड़ों के साथ क्या इंटरेक्शन है वो भी है इंटरस्पेसिफिक। उसके बाद आती है तीसरी इंटरेक्शन, उसको हम बोलते हैं हारमोनियस इंटरेक्शंस। हारमोनियस वो होती है जो जहाँ पे कोई भी ऑर्गेनिज्म हार्म नहीं होता है, किसी पे बैड इम्पैक्ट नहीं होता है। और इनहारमोनियस इंटरेक्शन वो इंटरेक्शंस होती है जिसमें कम से कम एक का नुकसान होता है।
फिर हम देखते हैं जो types of inter specific interactions है, उसमें आते हैं मेनली दो टाइप के, एक है पॉजिटिव और दूसरे नेगेटिव इंटरेक्शंस। पॉजिटिव वो इंटरेक्शंस होते हैं जहाँ पर दोनों को कम से कम इन दो, अगर दो ऑर्गेनिज्म आपस में इंटरेक्ट करते हैं, उसमें देखते हैं हम जो कम से कम एक को फ़ायदा मिलता है और किसी को इसमें नुकसान नहीं होता है। फिर जो लेकिन जो नेगेटिव इंटर इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शंस है, इसमें कम से कम एक को नुकसान होता है। वो देखेंगे हम विद एग्जांपल्स क्या होता है। देखिए ये फ्लो चार्ट मैंने दिखाया है बायोटिक इंटरेक्शंस या बायोलॉजिकल Interaction. इसमें आती हैं दो मेनली, पॉजिटिव इंटरेक्शंस या नेगेटिव Interaction. पॉजिटिव में म्यूचुअलिज्म है, कमेंसलिज्म है, प्रोटोकॉपरेशन, और नेगेटिव में आती है amensalism, parasitism, predation and cannibalism and competition. Let us deal them one by one. ये आपके लिए मैंने टेबल रखा है। देखिए जो न्यूट्रल हमारी इंटरेक्शंस होती है उसमें दोनों पे एक दूसरे का कोई असर नहीं होता है। फिर म्यूचुअलिज्म है, इसमें दोनों को पॉजिटिव देते हैं हम, इसलिए positive means both are benefited by this interaction. Then amensalism is third one, इसमें एक को नुकसान होता है, एक को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। फिर चौथी है कमेंसलिज्म, इसमें एक को फ़ायदा और दूसरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और फिर इसके बाद पैरासिटिज्म या प्रेडेशन है इसके बाद, और एक कंपटीशन। पैरासिटिज्म में एक को फ़ायदा मिलता है जो जिसको हम बोलते हैं पैरासाइट, और जिसको नुकसान होता है उसको बोलते हैं होस्ट। फिर है प्रेडेशन, प्रेडेशन में एक को फ़ायदा दूसरे को नुकसान। फॉर एग्जांपल लायन होता है या ये होती है डियर, इसमें अब भी हम आगे पढ़ेंगे। कंपटीशन में दोनों को नुकसान होता है। फिर हम पहले देखेंगे जो हमारी पॉजिटिव इंटरेक्शंस है, इसमें आता है सबसे मशहूर टर्म जो है वो है म्यूचुअलिज्म। म्यूचुअलिज्म क्या है? ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन है। Symbiotic means which the association which remains for longer time. यहाँ पे क्या होता है म्यूचुअलिज्म में, पॉजिटिव पॉजिटिव मैंने बोला है, पॉजिटिव मीन्स दोनों को फ़ायदा होता है। और ये होती है ओब्लिगेटरी, ओब्लिगेटरी ये ज़रूरी होती है, कम से कम एक ऑर्गेनिज्म इसके बिना नहीं रह सकते इन दोनों में। ये ज़्यादातर हम कहाँ पे पाते हैं, ट्रॉपिक्स में। फॉर एग्जांपल पॉलिनेशन जो होती है उसमें पॉलिनेशन में हम देखेंगे बी या फ्लावर है, प्लांट को क्या होता है उसको पॉलिनेशन मिलती है, उससे उसका फ्रूट बन जाता है, लेकिन जो बी होती है उसको खाना मिल जाता है in in the shape of क्या बोलते हैं हम इसको, नेक्टर। और फिर है इसके बाद लाइकन्स, सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन होती है, या माइकोरिज़ा मैंने बोला ये होती है रूट एसोसिएशन विथ फंजाई, ये ज़्यादातर फॉरेस्ट में पाया जाता है। और colon flora, suppose E coli होता है हमारे इसमें होता है कॉलोन्स में, वो हेल्प करता है डाइजेशन में, म्यूचुअलिज्म। और उसके बाद आती है सेकंड जो पॉजिटिव रिलेशन है उसको बोलते हैं हम कमेंसलिज्म। हम रिप्रेजेंट करते हैं एक पॉजिटिव और ज़ीरो से। पॉजिटिव मीन्स एक को फ़ायदा, ज़ीरो दूसरे को कोई फ़र्क नहीं है। तो क्या देखेंगे definition, one species is benefited and other has no impact. For example lianas, lianas are these are the creepers found in the forests. For example और एक दूसरे एग्जांपल मैंने यहाँ पे दिखाई है आपको, यहाँ पे एपीफाइट्स देखिए आप, एपीफाइट्स में वो प्लांट्स है जो दूसरों प्लांट पर पैदा होते हैं, उन पे ग्रो करते हैं, लेकिन जो बड़े प्लांट्स हैं उनको कोई असर नहीं होता है इसके साथ, ना ये हर्ट करते हैं उनको, ना हार्म करते हैं। और यहाँ पे और तीन एग्जांपल्स, फॉर एग्जांपल फ्रॉग्स use trees for protection. यहाँ पे भी फ्रॉग को फ़ायदा मिलता है लेकिन प्लांट्स प्लांट को कोई फ़र्क नहीं पता पड़ता है। कैटल इग्रेटस होते हैं दूसरे, ये भी इंसेक्ट्स खाते हैं, ये जब कि कैटल पे बैठते हैं, कैटल से इसको कोई फ़ायदा नहीं होता है। So these are the examples of commensalism. उसके बाद हम आते हैं तीसरी टर्म जो पॉजिटिव होती है, पॉजिटिव इंटरेक्शंस में आती है प्रोटो कॉर्पोरेशन। प्रोटो कॉर्पोरेशन क्या होता है? ये बिल्कुल म्यूचुअलिज्म है, लेकिन इसमें एक चीज़ है, ये ओब्लिगेटरी नहीं है, मजबूरी नहीं होती है इनकी। ये कभी कभार ये ये ऐसी सिचुएशन में आते हैं तभी ये इंटरेक्शन दिखाते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास होता है क्रोकोडाइल बर्ड है या क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल बर्ड क्या करता है, जब कभी कभार क्रोकोडाइल मुंह खोले हुए बैठता बैठता है समंदर के पास या किसी बीच के पास, तो ये बर्ड क्या करता है, उनके मुंह में चला जाता है और वहाँ से खाना निकालता है। इससे उसको खाना मिलता है, लेकिन क्रोकोडाइल को कोई फ़र्क नहीं, मजबूरी नहीं है। क्रोकोडाइल को इसको नहीं, सॉरी, यहाँ पे क्या होता है, क्रोकोडाइल को सफाई होती है दांतों को, तो दोनों को फ़ायदा है, लेकिन अगर वो इसमें नहीं चला जाए तब भी वो बच सकता है। यानी इसको ये मजबूरी नहीं है कि ये ये इंटरेक्शन दिखाए, बल्कि इससे इन दोनों को फ़ायदा मिलता है, लेकिन ऑब्लिगेटरी नहीं। These are, हम इसको और टर्म ये देते हैं कि इसको हम बोलते हैं म्यूचुअलिज्म बट नॉन ऑब्लिगेटरी। ये आप याद रखिएगा कि ये ज़रूरी नहीं होता है इनके लिए। और एक एग्जांपल है यहाँ पे आंटस और एफिड्स। आंटस क्या करते हैं, एफिड्स को अपने घोंसलों में ले जाते हैं, फिर इनसे जो होनी निकलती है उनको फ़ायदा मिलता है और उसके बदले में एफिड्स को खाना मिलता है आंटस से। फिर इसके जो पॉजिटिव है आती है लास्ट में, जो इंटरस्पेसिफिक जो हम डील कर रहे थे इंटरस्पेसिफिक इंटरेक्शंस में, लास्ट वाली आती है न्यूट्रलिज्म। न्यूट्रलिज्म मतलब ज़ीरो ज़ीरो इंटरेक्शन, यहाँ पे किसी को कोई फ़ायदा नहीं है, यानी कि ये इंटरेक्शन ऑलमोस्ट हर किसी में पाई जाती है। For example which is the interaction between species, these interaction may have effect on the species population. In neutralism, interactions are incidental or indirect and are said to have no effect on either population. Neutralism occurs when two populations interact without having an effect on evolutionary fitness of each other. For example कहीं पे दो अलग अलग किस्म के पेड़ होते हैं, वो दोनों ग्रो करते हैं लेकिन एक दूसरे को कोई इम्पैक्ट नहीं करते। इस तरह की न्यूट्रल इंटरेक्शन को हम न्यूट्रलिज्म बोलते हैं। और ये ये था आज इतना हमने थोड़ा रिकैप्चुलेट किया पिछला टॉपिक, और इसके बाद हम पढ़ेंगे नेगेटिव इंटरेक्शंस इंशाल्लाह वो दूसरे इसके बाद जो टॉपिक हो उसी में दिखाएंगे हम। आज के लिए।